आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल महारध्यन में वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्डी से कर दें आज हम करने जा रहे हैं हमारी चटी कक्षा की वर्कशीट जो की है हिंदी की और आज हम वही पार्ट कर रहे हैं जो पिछली बार कर रहे थे यानि की अक्षरों का महतु जो की एक निबंद विधा है और हमारी आज की वर्कशीट यानि कारेपत्रक का नंबर है 16 और 7 में आज की तारीख है 19 नवंबर तो चलो शुरू करते हैं हमारी वर्कशीट को चित्र अगर हम अपना सबसे पहले यहां पर दिया गया चित्र देखें तो हम इसमें देख सकते हैं एक व्यक्ति चित्र कारी कर रहा है तो देखते हैं इस चित्र के मार्द्यम से हमें और क्या बाते हमा में हैं तो चटी कक्षा में भी इससे संबंदित बाते हम आज कर जो फिलहाल की हमारी वक्षीट चल रही है उसमें हमने पढ़ा ही है और साथ में हमने ये जाना ही है कि 2-3 अरब साल तक इस धर्टी पर किसी प्रकार के भी जीव जन्तु नहीं थे सिर्फ करोडों साल तक केवल जान्वरों और वनस्पतियों का ही धर्टी पर राज्ये रहा मतलब क्या इसका मतलब ये है कि करीब 2-3 अरब साल तक सिर्फ जमीन खाली थी पृत्वी के बनने के बाद पृत्वी जब बहुत समय बाद ठंडी हो गई मतलब करीब करोणों साल पहले पृत्वी तो बहुत पुरानी है पांच अरब साल पुरानी लेकिन उसके बाद लंबे समय तक उसकी स्थितियां ऐसी थी वो जल मगन थी या उससे पहले गरम थी तो इस तरह से अलग-अलग तरह की जो इस्थितियां थी उन सब के बाद अंत तहर दो-तीन अरब साल तक जब पृत्वी पर कोई जीव जनतु नहीं था और करोड़ों साल पहले जानवरों और वनस्पतियों का इस धर्ती पर राज ज रहा मतलग अगर हम कहें कि पृत्वी पर जानवर और वनस्पति फिर्फ कुछ करोड़ साल पुराने हैं तो ये बात बिल्कुल ठीक होगी उसके बाद अगर हम आगे पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि आदमी ने इस धर्ती पर पांच साल पहले आदमी का जनम हुआ करोड़ों साल पहले जानवरी और वनस्पति का और सिर्फ पांच लाग साल पहले आदमी का विकास हुआ धर्ती पर और दीरे दीरे विकास होते हुए सिर्फ 10,000 साल पहले की ही बात है कि आदमी ने अपना विकास इतना कर लिया कि अब वह गाउं बसाने लगा या गाउं में रहने लगा खेती करने लगा पत्रों के ओजारों का इस्तेमाल करने लगा फिर उसमें तामबे और कांसे के भी ओजार बनाए आप अभी SSA की वर्कशिट कर रहे हैं आपने उसमें अब तक ये पढ़ा ही है कि मानव पत्थर के ओजार बनाता था और बस्तियां बसा कर रहने लगा अब अब आगे भी उसमें ये सब बाते जानेंगे कि उसके बाद उसमें तामबे और कांसे के ओजार बनाए थे तो वजी सब यहां पर बताया गया है कि अक्शरों से पहले की दुनिया की हम बात कर रहे हैं तो इस प्रित्वी पर मनुश्य की मौजूदगी करीब पांच लाग साल पुरानी है और उसने बहुत सारी चीज़े दस हजार साल पहले ही सीखना शुरू की थी अब हम आगे देखेंगे कि अक्शर कैसे आए अगे पढ़ें तो लिखा है प्रागितिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिये अपने भाव व्यक्त किये तो यहाँ पर एक शब्द दिया है प्रागितिहासिक इसका क्या मतलब होता है ये शब्द बना है प्राक जमा एतिहासिक शब्द से पुराने समय में ऐसा हुआ था इसका ये मतलब होता है तो प्रागितिहासिक मानव हम उसे बोलते हैं अगर मैं आपको आसान शब्दों में बताऊं जिस समय के साक्षे हमें मिलते हैं मतलब इस चित्र को देखें हम या हमने अपनी SST की वरकशीट की तो उसमें हमने पढ़ा था कि भीम बेटका में हमें कुर्णूल गुफाओं में हमें ये वो जगहें थी जहां से हमें प्राचीन मानव ने चित्र कारियां की हैं और उसके साक्षे हमें मिले हैं या उस जमाने के चित्र मिले हैं तो ऐसा समय जिसके हमें साक्षे मिलते हैं उसे प्राग एतिहासिक क जिसका लिखित रूप में हमारे पास कुछ नहीं है लेकिन कुछ ना कुछ चीजें हमें उस जमाने की मिल गई है जिसके अधार पर हम अनुवान लगा सकते vein उस समय ऐसा था तो ऐसे time period को हम प्रागेतिहासिक मा कहते हैं तो उस समय के मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिये अपने भाव व्यक्त किये जैसे पशू पक्षी आदमियों आदी के चित्र बनाना वो आपने वक्षीट में भी देखा था जो एसे स्टी की थी इन चित्र संकेतों के बाद में भाव संकेत अस्तितू में आए मतलब सबसे पहले चित्रों के जरिये से बात की जाती थी उसके बाद भाव और संकेत अस्तितू में आए और फिर कहीं जाकर अगर हम इस पर ध्यान देते हैं तो हम देखते हैं जैसे मान कर चलिए एक गोल बनाया, वृत लिखा है या फिक छोटा वृत बनाया, गोल बनाया और उसके चारो तरफ किर्णो जैसी रेखाएं बना दी, किर्णो की दियोतक का मतलब बता है किर्णो की सूचक, उनकी प्रती, किर्णो की प्रतीक रेखा बना दी, यूँकि हम क किर्णों को कैसे दिखाते हैं आजभियम क्यूल रेखाओं से ही दिखाते हैं चारे के चारों तरफ लाइन खीश डेते हैं ट्रिंडी मेडी या फिर सीदी सीदी इस से पता चलता है कि वह चित्र सूरज का था और बाद में सूरज को बताने के लिए शयाद उसी चित्र का प्रियोग किया जाने लगा हो और बाद में आगे चल कर उसी चित्र का प्रियोग ताप यानि कि गर्मी और धूप को दिखाने के लिए चित्र का प्रियोग किया जाने लगा हो इस तरह भाव संकेत अस्तित रहीं से बातों से हमें पता चल रहा है कि पृत्वी बहुत साल पुरानी है उससे भी कम पुराने है जीव जन्तु और उससे कम पुराने है जानवर और वनस्पती और उससे भी कहीं कम पुराने है मानव और मानव ने भी अगर विकास करके अगर वो आज जैसी इस्तिती में जब उसने चलना शुरू किया तो यह सिर्फ 10,000 साल पुरानी बात है और बहुत समय लगा पहले उसने चित्र सीखे उसके बाद उसने भाव संकेत सीखे और फिर कहीं जाके अक्षिरों को सीखा तो आगे और पढ़ेंगे इसके वारे में अगली वरकशीट में लेकिन अभी कि तक हमने जो कुछ पढ़ा है उससे हमने क्या जाना क्या सिखा एक बार वो देखते हैं सबसे पहला प्रेश्ण हमसे पूछा गया है कि अक्षिरों के ज्यान से पहले मनुश्य अपनी दूद दराज के इलाकों तक बात को पहुँचाने के लिए किन-किन माध्यमों का सहा लेता होगा यहां पर सरपर आकी मातरा नहीं है आप इसे मातरा लगा कर लिखिएगा चलिए मैं आपके लिए लगा ही देती हूं यहां पर एक मातरा और आएगी सांकेति उसके बाद अगला प्रेश्ण हमसे पूछा गया है पुराने जमाने में लोग यह क्यूं सोचते थ पुराने जमाने में लोग यह इसलिए सोचते थे क्यूंकि उस जमाने में सिक्षा पर सब का अधिकार नहीं था चीमित लोग सिक्षा को सिक्षा कि अधिकारी माने जाते थे कुछी लोगों को पढ़ाया लिखाया जाता था, सब लोगों की पहुंच सिक्षा तक नहीं थी, इसलिए यह या तो भ्रह्म से लाया गया था या फिर लोग ऐसा समझते थे कि जरूर ईश्वर ने इन्हें बनाया है और कुछ लोगों को इससे सीखने का समझने का अधिकार है, यह इसका है उत्तर, उसके बाद भावों को, विचारों को व्यक्त नहीं कर पाते, आज जैसे हम पत्र भेजते हैं, चिठियां लिखते हैं, या SMS वगेरा भेजते हैं, यह सब संभव नहीं हो पाता, और यहां तक ही आज हमने जो बहुत बड़े-बड़े अविश्कार कर लिए हैं, वो भी नहीं होते कि च इवन आज भी प्रारंबिक मानव जैसा होता, कारे पत्रक में शब्द आए हैं, पांच, एक, आदी को पहचान कर लिखिए, तो हमें जितनी भी संख्याएं कारे पत्रक में आई थी, हमें वो सब यहां लिखनी हैं, तो चलो लिख देते हैं, दो, तीन, दस, अरब, हजार, लाग ही, सारे शब्द वक्षीट में, यानि कि हमारे कारे पत्रक में आए हैं, अब हमें बताना है, एक से दस तक ऐसे कौन कौन से सख्या शब्द हैं, जो कारे पत्रक में नहीं हैं, तो एक से दस के बीच में बताने हैं, तो एक और पांच तो हमें यह पहले ही बता चुक यह है साथ तो इसे ठीक करना पड़ेगा हम जल्दी से ठीक कर देते हैं इसे इसे मैं ठीक तो कर देती हूं पर यह बहुत अच्छे से ठीक नहीं होगा आपको ही इसे और अच्छे से ठीक करके लिखना होगा तो आप थोड़ा ध्यान से इसे साथ लिख लीजिएगा मैंने य से छोटी सी प्रात्ना वहीं कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजे ताकि आपके एक्जाम्स तक और आगे भी मैं आपके लिए आपकी वर्कशीट की आपके पार्ट की वीडियो ऐसे ही बनाती और आपको इसी तरह से काम में मदद मिलती रहे इस चैनल चलता रहे इसके लिए जरूरी है कि आप से सब्सक्राइब कर दें जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो क्रिप्या करके सब्सक्राइब कर दें आपकी वीडियो के नीचे रड़ कलर का निशान आ रहा होगा इस पर लिखाए सब्सक्राइब क्लिक करने पर कलर चेंज हो गया मतलब चैनल सब्सक्राइब हो गया फिर मिलते हैं ऐसी अच्छी सी प्यार सी वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहें खुश रहें नमस्कार और धन्यवाल